मेरे जखमों की वज़े भी वो है दवा भी वो है मेरे जखमों की वज़े भी वो है और दवा भी वो है नमक जखमों पर लगाएं भी तो क्या? अरे मुखबत करने की वज़े भी तो भी है Hello Friends, Welcome to HSSE Adda HSSE Adda YouTube चैनल पर मैं परदीप सहराओत एक बार फिर से आप सभी साथियों का हारदी स्वागत करता हूँ तो पहरे बचो, HSSE की NCRT Math की हमने सीरीज स्टार्ट की हुई है आज हमारी क्लास नमबर कौन सी है? 29 यानि की 29 में क्लास पहरे बचो सोच सकते हो पहरे बचो, अभी तक कुल मिलाकर 28 क्लास इज हो चुगी है आज हमारी क्लास नमबर 29 है और पहरे बचो, मैट्रिक्स का पारट नमबर 5 है और पहरे बचो, लगबग लगबग आज मैट्रिक्स हमारी complete हो जाएगी जो इसके टाइप होते हैं, जितनी भी सारी चीज़े हैं, इसे पहले चार क्लासीज में भी हमने किया, हर तरह मैट्रिक्स के बारे में पढ़ा, square matrix, diagonal matrix, सब कुछ पढ़ लिया, पैरे बचो, transpose हमने पढ़ लिया, पैरे बचो, symmetric, squeeze matrix हमने पढ़ लिया, पैरे बचो, आज पैरे matrix, inverse of matrix क्या होता है, पैरे बचो, किसी भी चीज का inversion, inversion के बारे में तुम लोगों ने पढ़ रखा गा, पैरे बचो, inversion क्या होता है, आज हम inverse matrix के बारे में ही बात करेंगे, तो पैरे बचो, हर एक चीज concept के साथ हम पढ़ेंगे, सारी चीजे with concept, एक एक चीज step by step पढ़ना है, पैरे बचो, अभी तक हमने हर topic, पैरे बचो, step by step ही पढ़ा है, 28 क्लास हो चुकिए, पैरे बचो, क्लास नंबर 29 फिर से बता रहा हूँ, अलग से playlist बनी होई है, इस वीडियो के description में playlist का link भी मिल जाएगा, उसके अंदर पैरे बचो, जरूरी नहीं है कि हरे कलास आदे गंटे की है, एक गंटे की है, तीन तीन गंटे की, चार चार गंटे की कलासेज भी पैरे बचो हैं, एक topic, एक मैराथन में पैरे बचो हमने खतम किये हुए हैं, लग बग स्टार्टिंग के तब 10 बारा, 10 टोप पात करें, जहां से HSSC question पूछ सकता है, NCRT से सारे topic में करवा चुका हूँ, पैरे बचो, तो पैरे बचो, इस playlist को मिस मत करो, अगर तुम चाहते हो, पैरे बचो, सच में, हरियाना पुली, SI, Gramsachew, Color के paper में पैरे बचो, तुम्हारा selection हो, तो पैरे बचो, ये तुमारे लि है, HSSC Adda, वहां पर जुरूर जुड़ो, हर तरह का link description में है, पैरे बचो, description को open करो, वहां से चीजों को देखो, आप चाहो तो Instagram पर मुझे follow कर सकते हो, HSSC Adda quiz group में जुड़ सकते हो, हर तरह की facility आपके लिए free of course है, पैरे बचो, इस class की PDF आपको, पैरे बचो, मिल मेरा थन class हुई है, मैत की पैरे बचो, HSSC previous year की 12 गंटे की मेरा थन class है, पैरे बचो, पूरा Google YouTube चान मारो, पैरे बचो, अगर ऐसी वीडियो तुमें मिल जाए, तो फिर मुझे पता दे ना, पैरे बचो, की सर हमने वहां से आपसे बैटर पड़ लिया है, नहीं मिल सकती, HSSC का मैत है ना, जो पैरे बचो, जो HSSC जहां से question पूछता है, पैरे बचो, अभी तक HSSC ने कुल मिला कर 32 topics से, 32 से भी ज्यादा topic से question पूछे हूँ है, पैरे बचो, जो 12 गंटे की class है ना, उसकी PDA, पैरे बचो, आप लोग चाहो तो, उसको purchase कर सकते हो, PDA, पैरे बचो आपको मिलेंगे 500 plus questions, 550 plus questions, पैरे बचो, जो directly HSSC की paper में पूछे हुए है, 2015 से लेकर 2021 तक, selected question, जो पैरे बचो, आपको किताबों में नहीं मिलेंगे, वो question with solution, solution के साथ, पैरे बचो, PDF की cost रहेगी 30 रुपे, कितनी पैरे बचो, 30 रुपे, अगर कोई बचा 30 रुपे में नह की लेना चाहते हो, पैरे बचो, तो एक PDF परचेज करना, पैरे बचो, दोनों मत करना, कहीं बचो ने क्या किया, दोनों PDF को परचेज कर लेते हैं, फिर पैरे बचो, उनकी payment refund करवाने पड़ती है, सारा काम बढ़ जाता है, पैरे बचो, यहाँ पर management पैरे बचो, इस तरह ह पैरे बचो, उनके लिए तो इस PDF से बढ़ करना, पैरे बचो, उनके लिए तो इस PDF से बढ़ करना, कुछ भी नहीं हो सकता, ने तुम्हें प्रैक्टी से लेने की जरूर था, ने तुम्हें कहीं होर से कोई data लेने की जरूर था, ने कोई किताब लेने की जरूर था, यह PDF क इसके टोपिक से भी कितने क्वेस्टिन आये हैं, सब कुछ, कोई एक सिंगल टोपिक भी वहाँ पर मिशन नहीं मिलेगा, मातर 30 रुपे में प्यारे बच्छों, और यहाँ पर प्यारे बच्छों, नंबर दिया हुआ है, अब आपको शिरफ इसी नंबर पर पेमेंट करनी है, और इसी नंबर पर आपको अपना सक्रीन सोट बेज़ देना है, आपको प्यारे बच्छों, प्यारे बच्छों मिल जाएगी, प्यारे बच्छों, मिस मत करना, शिरफ उन बच्छों को प्यारे बच्छों, जो अपना ट description में है और प्रेबचो हिंदी की previous year papers की प्रेबचो जबरदस्त वीडियो है 4-5 गंटे की मी समत करना प्रेबचो एक वीडियो में complete चीजें दे देता हूं मैं previous year की ठीक है अपना काम यह यह प्रेबचो आप बनाते हैं marathon videos ठीक है marathon specialist अब यहां पर invert and inverse of panels की बात करते हैं प्रेबचो metrics से पहले मैं तुम से जानना चाता हूं क्या तुम ने invert का नाम कभी पहले सुना है क्या जानते हो प्रेबचो तुम के बारे में क्या होता है inversion kijica को दियान से से शृताओ यहां पर क्या होथा अपर पैरबेचोथा जैसे की मेरे पास एक value देदी ک्या value देदी norm refusing đầu pники्श का मतलब का पर मतलब क्या होता पेरवारइचो उल्टा यानी कि है रिसी प्रोवकल पैरवारइचो मेरे पास यहां एक चीज दे दी, उसने का मेरे पास साथ नंबर है, एक नंबर है साथ, पैरे बचो मैं कहुँगा, इसका उल्टा क्या होगा, पैरे बचो, इसका इनवर्स क्या होगा, पैरे बचो, इसका इनवर्स तुम कहोगे, गुरू जी, एक बटे साथ, क्या कहोगे, एक बटे साथ, अगर पैरेबचो मैं इसको काट दू तो क्या पैरेबचो यह आपस में कट कर कितने केकवल आगा पैरेबचो एक एकवल आगा की नहीं आगा बोलो हाँ उसी तरह से पैरेबचो हमेशा किसी भी value को उसकी पैरेबचो से उसके reciprocal यानि कि इसके inverse के साथ multiply करेंगे तो पैरेबचो हमारे पास क्या होगा वो value एक दुज़रे को cancel कर देंगे कोई भी value ले लो पैरेबचो कोई भी यहाँ पर ले लो 12 ठीक है 12 का inverse क्या लोगे पैरेबचो एक बटे 12 काट दो क्या जाएगा 1 यानि कि पैरेबचो हमेशा क्या होता है कोई भी value अपने inversion के साथ multiply की जाती है तो वो कट जाती है आपस में और एक एक वला जाती है इसे बोला जाता पैरेबचो inversion क्या बोलते हैं इसको inversion inversion क्या होता पैरेबचो देखो यहाँ पर चीज़ों को समझने की कोशिस करो पैरेबचो मैं इसको इस तरह से भी लग सकता था 12 गुणा 12 की power ज़ु पावर में का से शोग करते है पैरेबचो पावर में माइनस में जितनी भी power दियोगी पैरेबचो अगर हमें inversion लिखना है तो पैरेबचो पावर को माइनस करते है इसको बोलते हैं इनवर्स matrix, इसको बोलेंगे inverse, क्या बोलेंगे inverse, यह 12 का inverse, इसका अपने आप में मतलब क्या हो जाता है, प्यारे बटे 12, कहीं पर भी पर तुम्हें कोई भी value दी होगी, उसकी power अगर minus 1 दे दे, जिस तरह से प्यारे बटे 12, कि पर भी पर तुम्हें 10 inverse, sin inverse, तो प्यारे बटे बटे बटे, तो उपी पर समझ जाना, वो inverse की बात कर रहा है, हमसे inverse की बात पूछना चाहता है, प्यारे बटे, उम्मीद करता हूं यहां तक की चीजे तुम्हें अच्छे से समझ में आ गई होगी, अब प sechs इसों पारेब puntos macam थैंद को उसा की आप Marie सब्सक्रेश रूं करते हुं tags इसके प्रूल प्रिस को पढ़ेगा प्हेल हैं थीन रूल आप पर पर रोका फिलम्म के पार मुंदें हर चीज पड़ी है तो तीन रूल बनेंगे उन रूल को क्या बोलते हैं प्यरे बच्छों elementary operations of matrix उनको क्या बोला जाता भी elementary operations of matrix प्यरे बच्छों जिन बच्छों ने पहले वाली चार matrix की classes नहीं देखिया प्लीज उनको देख लेना प्यरे बच्छों वह बहुत ज्यादा important है उसके बाद ही प्यरे बच्छों यहां की चीज़े समझ में आएंगी क्योंकि यह लाट की चीज़े हैं अगर मैं बात करूं ncrt की प्यर्वचों तो जैसे हमारा ncrt के exam होते है प्यरे बच्छों इस टोपिक को remove कर दिया गया है वहाँपर अभी आपी तोपिक नहीं है लेकिन प्यरे बच्छों HSSC ने यहां से question पूच लिया था इसलिए पैरेबचो हमारे लिए यह important है हम तो पैरेबचो इसको complete करेंगे आज हमारा यह देखा जाए तो पैरेबचो matrix की last class रहेगी इसके बाद पैरेबचो matrix के अंदर कुछ बचा नहीं है जो हमने पढ़ा नहीं है लेकिन पैरेबचो कुछ miscellaneous type के questions की एक class लेकर आऊँगा जिसमें mixed questions करवाँगा कम से कम 20-30 questions तुम्हे matrix के अलग से करवा दूआ एक practice set की तरह मान के चलो उसको या फिर live class कर लेंगे वो भी कोई दिक्कत नहीं पैरेबचो वो depend करेगा time के उपर situation के उपर तो पैरेबचो यहां पर matrix बहुत ज्यादा यह वाला पाराट भी बहुत ज्यादा important है क्योंकि यहां से HSSC पहले question पूछ चुका है साइद color के paper में question पूछा था और एक साइद हरियाना पुलिस के paper में भी पता नहीं SI के paper में question जरूर पूछा है आपसे ठीक है तो पहले बार पहले दो question यहां से आ चुके है elementary operations of matrix इनको elementary transformation भी बोल देते है transformation यान कि पहले बचो एक चीज को दूसरी चीज में क्या करना रूप अंतरन करना उसका change करना इसको बोले जाता पहले बचो क्या transformation या बही elementary operations यह पहले बचो inversion के बारे में यहां पर पहले बचो अगर तुमने यह basic सवरू की 10-15 minute अच्छे से समझ ली ना तो पहले बचो तुम्हें life में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी matrix का inversion करने में मेरा हमेशा पहले बचो पढ़ाने का यही तरीका होता है मैं पहले बचो बेसिक समझाता हूँ 10-15 minute के लिए topic का introduction देता हूँ पहले बचो और उस introduction में पहले बचो टोपिक का 90% 80% पार्ट में cover कर देता हूँ उसके बाद पहले बचो रह जाती है तुम्हारी questions की practice तो पहले बचो starting की यह 15-20 minute बहुत ज्यादा important रहने वाली है तीन operation है पहले बचो तीनों को बताँगा एक एक करके और पहले भी बता दिया था अपना पहले बचो complete maths का course लोंच होने वाला है पहले बचो उसमें क्या क्या होगा पहले आपके लिए arithmetic arithmetic plus advanced maths आप समझते हो पहरे बचो arithmetic और advanced क्या होता है तो पहरे बचो arithmetic के जितने भी topic है सारे के सारे topic पहरे बचो इसके अंदर कम से कम 19-20 topic होंगे arithmetic के ठीक है लगबग 20 topic मान के चलो पहरे बचो arithmetic के और advanced के लगबग 7-8 topic ठीक है वहाँ पर पढ़ने को उसमें 30 topics हैं 100 से ओपर videos होंगे वहाँ पर 120-30 के करीब वीडियो होंगे 140 के करीब जितने भी होंगे उसमें कुछ topics की video अभी pending है वह पहरे बचो दीरे दीरे उसमें मैं add कर दूँआ प्यारे बचो selected questions मैं हमेशा से करवाता आया हूँ उसमें भी प्यारे बचो शिरफ selected questions exam oriented चीजे ही प्यारे बचो मैंने वहाँ पर लिया भालतू का कचरा प्यारे बचो मैं ना तो paid course में देता हूं ना pre classes में देता हूं अप सोच सकते हो कितना जवरदस्त content यहाँ पर देता हूं तो प्यारे बचो अगर paid class आप लोगों ने मेरे से purchase कि होगी तो उसमें प्यारे बचो मै कैसा content दे सकता हूं कितनी महनत उसके ओपर चल रही होगी पेरे बचो हर एक चीज अब किस platform पर course है पेरे बचो एक दो दिन में आपके सामने सारी चीज़े आ जाएंगी तो पेरे बचो उसको launch कर देंगे चिंदा मत करो अभी तो अभी तब पेरे बचो अगर आप लोगों ने किसी का course purchase नहीं कि आपना इसका जो competition level का exam होता है पेरे बचो किसी भी exam में बैठ जाना उस course से बाहर question नहीं जाएगा और पेरे बचो उस जैसा course आपको कोई teacher बना कर नहीं दे सकता है बहुत मेहनत के साथ बनाया पेरे बचो आप लोगों के support की भी जरूरत है क्योंकि पेरे बचो आप समझत चला रहे है चल ही रही है complete नहीं हो रही है लेकिन पेरे बचो किसी भी चीज को एक systematic way से करना है तो पेरे बचो देखो उसके लिए थोड़ी सी course तो रखनी ही पड़ती है systematic way से पूरा course करवाया गया है अगर पेरे बचो उसी तरह से ये भी paid series होती ना अपनी पेरे बचो चाहे महिने में class आई पेरे बचो लेकिन content उसमें complete होगा topic का content जो वो बिल्कुल miss नहीं होगा पेरे बचो ठीक है तो पेरे बचो ये चीजे होते हैं अगर systematic way से करनी है ना चीजे पेरे बचो तो फिर हमें थोड़ा सा पेरे बचो देखो expense तो बुकत नहीं पड़ते है और इतना भी नहीं होता है कि हम तैयारी करने गए सरकारी नोकरी की और पेरे बचो भरी में तो मतलब सपने तो सरकारी नोकरी के है ना और पेरे बचो देखो चीजों को समझो लोग 15-15 लाग रुपे नोकरी के लिए देते हैं ठीक है और तुम पेरे बचो कितने रुपे बच ला रहे हो अपने, एक कोरस परेबचो छोटा सा, ऐसा नहीं होता परेबचो, कि तुम चाहते क्या हो, परेबचो, सस्ती जीज, चलो, मान के चलते हैं, परेबचो, कोई आदमी तुमें 200 रुपे का कोरस देतेगा, चलो, ठीका भई, 200 रुपे का कोरस तुमें मिल गया, उसमे परेबचो, क्या गारंटी है कि उसमें चे एक्जाम में आजएगा, और क्या तुम उसको वापीस बोल सकते हो, वो का देगा, 200 रुपे मोर तु केचावा है, इतना ही मिलागा, ये तो अब्यूस सी बात है, परेबचो, जितना गुड ढालोगे, उतना ही मीठा हो जाएगा तो परेबचो, हर चीज अपने अकोर्डिंग होती है, ये नहीं होता, भी 500 रुपे की फीस में सेंटर पैड मिशन भी ले लो, और उसमें एक जोड़ा भी दे दे, तो अमना गेला भी जोड़ा टैंका, बैक टैंका, और मसूरी कर दे जाओ गर तक, ऐसा नहीं होता परेब परेबचो, मुझे systematic भी पसंद है, मुझे फालतो की अडंग बढंग चीज़े बिल्कुल पसंद नहीं है, परेबचो, तो अब परेबचो, हम operations के बारे में पढ़ते हैं, एक बार मैं board को साप कर लेता हूँ, तो परेबचो, यहां से हम अपना elementary operations start करते हैं, elementary operations of matrix, ठीक है परेबचो, तो सबसे पहला हमारा point क्या रहेगा परेबचो, सबसे first point, परेबचो, एक चोटी सी बात तुम्हें बता देता हूँ पहले, देखो क्या होता है, जब भी हम परेबचो, हमने परेबचो, मैट्रिक्स के बारे में क्या पढ़ा तुम लोगोंने, मै short statement, परेबचो, हमने subtract किया, minus किया, multiplication पढ़ा परेबचो, गुणा पढ़ा हमने, लेकिन परेबचो, हमने उसका divisibilityन नहीं पढ़ा परेबचो, हमने उसको भाग करना नहीं पढ़ा, तो परेबचो, अगर मैं इस inverse matrix को परेबचो, कहे दू परेबचो, ये एक divisibility वाला room है, matrix तो इसमें कत्य गलत बात नहीं होगी, यह एक divisibility पारट ही होता है, इसमें एक और छोटी सी statement, एक छोटा सा थोरम होती है, वो यहाँ पर लिख लो, हमेशा एमेट्रिक्स इन्टू A-Inverse, हमेशा किसके एक बलाएगा, एक identity matrix के एक बलाएगा, अगर हम इसको इसी तरह से भी लिख सकते हैं, A-Inverse पहले हो सकता है, और A-Matrix बात में भी हो सकती है, किसी भी तरह से लिख सकते हैं, इसको इस तरह से लिख लो, या इस तरह से लिख लो, हमेशा किसके बलाएगा, एक identity matrix के equal आता है, अब पर चीजों को समझ रहा है ध्यान से, हमारा पहरेबचो, अब फर्स्ट टाइप जो हो स्टार्ट कर दिया है, हमने, दड़ाद से पहरेबचो, चीजों को खतम करेंगे, देखना, एक दम से पहरेबचो, तो सबसे पहले क्या होता पहरेबचो, इंट्रचेंज ओफ एनी टू रोज और अनी टू कोलम्स, यानि की पहरेबचो, हमारा फर्स्ट पॉइंट है, उसमें क्या कहा, उसने, चीजे साथ के साथ लिखना, पहरेबचो, अगर नोट्स बनाओ गए, तो फिर दुबारा वीडियो देखने की जरूर तो भी नहीं पड़ेगी, इंट्रचेंज ओफ एनी टू रोज और एनी टू टू किसी भी दो रोज को, या किसी भी दो कोलम्स को आपस में, इंटरचेंज करना, ये होता है पहरेबचो हमारा का है पहला ओपरेशन, क्या वही? द्यान से समझना है, एक एक चीज, एक पॉइंट को नोट करते चलना साथ के साथ, यहां पर मैंने एक मैट्रिक्स ले लिए, यह मैट्रिक्स है उसने क्या कहा, परवचो, इंटरचेंज ओप एनि टू रोज और एनि टू कोलम्स तो परवचो, पहले हम row operation apply करेंगे, कुनसा परवचो, row operation परवचो elementary row operation बोला जाएगा परवचो, इसको, इसमें interchange का मतलब क्यो ह창시, इंटरचेंज को इस तरह से खो किया जाता है, परवचो ठीक है, कैसे परवचो, देखो, row one interchanges with row two, मैंने परवचो इसका मतलब क्या हुआ देखो परवचो यहां पर रो वन कौन सी परवचो यह वाली है हमारी रो वन यह वाली क्या परवचो हमारी रो टू और रो थरी कौन सी परवचो यह वाली सब को पता है पहले पी पता है चीज़ों वहाँ, आछे शुब्यूंस अख़्ेस पता है, क्या होगा, ठाण से डियान से समझना, हमारे पास पहले अक मैट्रिक्स बनके आएग अब इंवर्स नहीं किया है, इंवर्स अभी स्टार नहीं हुआ अधि रखना है इन चीज़ों क ध्यान से सुनना चीज़े क्या कहा रहा हूँ मैं inversion का ये तीन टाइप के elementary operation होते हैं जिनके उपर inversion depend करता है ये elementary operation लगा कर ही हम inversion करते है matrix का कैसे करेंगे वो सवालों के जरी ये भी समझेंगे आगे अब ही पहले इसको समझो तो रो को रो वन को रो टु के साथ interchange करना परवल्चो उसको क्या करना है आपस में बदल देना है उलटा सुलटा करदेना परवल्चों कैसे देखो इनका परवल्चो अगर मैं कर दूँ 어떻게 interchange का मतलब समझेंगे इनको आपस में interchange करो चार को परवल्चो यानि कि रो 2 को रो 1 बनादेंगे, परवेचो और रो 1 को रो 2 अगा जाेगा, इंस रो रो 2 का मतलब हुआ है, तो सचराटिंग में, क्या जाएगा हमारा फय जाएगा, वाहँ संब तổi सार खाम साथ आप इसके अंदर कोई change नहीं होगा यह पर corresponding elements में change नहीं होता change directly कि इसमें हो रो में हुआ है देखो, रो 2 को हमने रो 1 बना दिया और रो 1 को हमने रो 2 बना दिया elementary operations का पहला पार्ट है इसी के अंदर यह तो हमने रो हमने कौन सा रो method apply किया row operation लगाया अब पहरवचो column operation लगेगा कौन सा operation लगेगा पहरवचो? column का operation interchange of column कोई सा भी column कर लो पहरवचो column 1 interchange is with column 2 ठीक अभी? column 1 को interchange करो पहरवचो column 2 के साथ देखो, यह हमारा पहला part है interchange of any इसके अंदर पहरवचो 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 हमारा row का और पहरवचो दूसरा कौन सा होगा हमारा column का कौन सा भी? column का interchange is column 1 with column 2 column 1 को column 2 के साथ चेंज करो paper में directly question 1 थे इसके उपर कभी कोई मजाग मिले जाए इनको पहरवचो यह क्या column 1 यह क्या column 2 और यह क्या column 3 उसने क्या का पहरवचो नई matrix बनके आएगे अपने पास columns को पहरवचो interchange करना है आपस में 1st को और 2nd को पहरवचो 1st column को नसा मेरा 147 2nd क्या पहरवचो 258 तो क्या हो जाएगा? interchange हो जाएगे पहरवचो 2nd column क्या बन जाएगा मेरा 1st column क्या है पहरवचो 2nd column मेरा 258 और 1st क्या है पहरवचो 147 पहला क्या है पहरवचो 147 अब इधर क्या जाएगा पहरवचो 3, 6, 9 यह हमारा पहरवचो 3rd वाला ऐसे का ऐसे रहेगा मतलब पहरवचो इसके अंदर no change 3rd column पहरवचो बिल्कुल same है और any 2 columns किसी भी 2 columns को या फिर पहरवचो किसी भी 2 rows को हम पहरवचो आपस में इंटरचेंज करके पहरवचो inversion matrix का कर सकते हैं अगर possible होता है तो अब पहरवचो next हमारा इसका जो दूसरा type है उसके बारे में पढ़ते हैं एक बार बोर्ड को साब कर लो तो पहरवचो हमारा जो next part है उसमें क्या कहा है multiply any row और column with a non-zero number क्या है भई multiply any row or column with a non-zero number number या फिर इसको बोल देते हैं investment of a constant number किसी भी पहरवच। non-zero number के साथ किसी भी row को या फिर पहरवचो одной पहरवचो किसी भी of column को multiply कर देना क्यों पहरवच। non-zero ही क्यों बोला है पहरवचो क्योंकि पहरवचो अगर हमने 0 के साथ multiply कर दिया तो प्यरबचो क्या हो जाएगा matrix के अंदर elements zero हो जाएगे तो प्यरबचो उसके अंदर उसका वज़ूद ही खतम हो जाएगा तो वो हमें खतम नहीं करना ये matrix मीटे गई भी यहां से matrix दुबारा लिखने ही पड़ेगी ये matrix क्या लिखती हमने 123456789 हमने यह matrix ली होई है तो इसके अंदर अब हम यह दूसरे वाला प्रोसेस जो मैंने बताया है elementary operation का यह लागू करके देखेंगे कैसे देखो क्या कहा है multiply a row किसी भी row को multiply करना है यानि कि हमारे पास क्या है यह row 1 है यह row 2 है और यह क्या row 3 है तो मैंने क्या कहा मैंने operation दे दिया तुम लोगों मैंने बोला कि भी row 2 को operation लगाओ और elementary operation operate row 2 with 2R2 यानि कि इसको चेंज करना है row 2 को हमने किसमें इसका मतलब क्या प्रौ2 को हमने किस्टे multiply कर दिया एक number है कौन सा 2 इसको डिनोट कासे करते हैं जो डिनोट करने का तरीक्ता होता है जैसे कोई भी row है row 1 भी हो सकती है 2 भी हो सकती 3 भी हो सकती है उसको प्रौ2 मैं यहा पर row 2 मानके चलता हूं तुम rho 1, rho 3, कोई भी ले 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 ला, k into rho 2, ठीक है, r के साथ यहाँ पर पर जो भी rho यूज करेंगे, वो ही यहाँ पर यूज करेंगे, बस यह बात ध्यान रख लेना, पर पर के की जगाए पर कोई भी non-zero number हम यूज कर सकते हैं, अब पर फचो चीजों को ध्यान से समझ रहा है, मतलब उसने कहा है, तो पर पर फचो इसका मतलब क्या है, सिरफ रो 2 में चेंज आएगा, रो 1 में कोई चेंज नहीं आएगा, इसको लिख यूज को एसे का, ऐसे, second element को प्रवचो 2 से multiply करेंगे तो कितना बनेगा 10 अब क्या प्रवचो 6 6 को भी 2 से multiply करेंगे तो कितना बनेगा 12 कितना बनेगा प्रवचो 12 अब प्रवचो 3rd row 3rd row में कोई change नहीं आएगा प्रवचो उसको लिखो ऐसे का ऐसे यह मारा क्या हो जाएगा प्रवचो elementary operation कौन सा भी multiplication वाला operation प्रवचो यह हमने लगा दिया row 2 के अंतर यह हमारे पास matrix आजाएगी ठीक है प्रवचो अब आता है हमारा प्रवचो यह तो रो वाला प्रवचो रो वारा operation था प्रवचो अब आता है column operation इसको प्रवचो इस तरह से भी लिखतेते हैं elementary column operation इसमें क्या होगा प्रवचो इसके अंदर हमें करना क्या है यह column 1 है यह column 2 है और यह क्या है प्रवचो column 3 कोई दिक्कत कोई परिशानी प्रवचो इतने चीजे तुम्हें अच्छे से समझ में आई अरे बोलो हाई नहीं आई तो प्रवचो वीडियो को दुबारा से repeat करके देखना एक एक चीज को एक एक concept को ध्यान से समझना प्रवचो अगर नहीं समझोगे तो तुम्हारा loss है मेरा कोई loss नहीं है ठीक है प्रवचो तो नोट्स जरूर बनाऊ गए तो वीडियो दुबारा से देखने की जरूर नहीं पड़ेगी वरना प्रवचो वाद आए मेरा चाहिद 10,000 टीचर से पड़ लेना कितनी भी वीडियो देख लेना प्रवचो प्रवचो एपर में Lee question नहीं आने वाला होने वाला question तो आएगा लेकिन होगा नहीं यह भी वादा आए selection कौन लेगा प्रवचो जो notes बनाएगा जिसको selection लेना वो notes बना और जिसको नहीं बनाना वो मत बना मेरा काम है तुम्हें फर्योफ कोट सलेबस देना सलेबस पूरा करवा दूँगा परेबस एक्जाम से पहले मुझे यह नहीं बोल सकते कि सर एक्जाम में ये क्वेशन आगा आपके पढ़ायो ऐसे बाहर नहीं आएगा मुझे पता है परेबस एक्जामिनर की सोच का ठीक है लेकिन तो तुम्हारे पर डिपैंड़ा ना तुम मेहनत कितनी करते हो अब यह थोड़ी नहीं कि मैंने बोरट पर पढ़ा दिया तुमने दस मिन्ट वीडियो देख ली और भई तुम बनगे सायन सा ऐसा नहीं होता है पढ़ना पढ़ेगा भई पहना पढ़े नहीं होगा तो परवचो यहां पर कोलम का ओप्रेशन लगाओ कैसे लगाओगी देखो कि यहां पर हम लगाते हैं कोलम 3 में लगाएंगे इस बारन तीक हाँ अपनी मरचि से कोलम 3 इसको प्रवचो हम 5 के साथ मुल्टिप्लाइ करेंगे बड़ी वैल्यू से करेंगे ठीक मेट्रिक्स के अंदर जो हमारे दो कोलम है पहला और दूसरा उसमें तो कोई चेंज नहीं है उनको लिखो ऐसे का ऐसे 1 4 7 2 5 8 ठीक है पहरे बचो अब कोलम 3 में तो चेंज आएगा उसने कहा है कोलम 3 को चेंज करो कैसे 5 गुना कर दो सभी ऐलिमेट्स का बस यही कहा है उसने ध्यान से चीजों को समझो 5 गुना कर देते हैं वही तीन का 5 गुना कितना हो था मेरे लाड़ लो 15 कितना भई 15 अब पहरे बच होगे दो का मतलब हमने 4 पड़ लिये हैं 6 पड़ने हैं पहरे बचा है यानि कि उसके अंदर 2 है अब next करते हैं पहरे बचो बोर्ड में साफ करता हूं तुम नोट कर लो चीजों को हिए थ्रम डाट आटा है उसमें क्या क्या पर्चेजों को द्यान से समझना क्या कर देखो चेंज नी रोख और कोलंब और आडिंग और सब्ट्रेक्टिंग SAME ही पार्जियनि है रोभ और ही को फड़न बाट adding और subtracting यहनि कि किसी भी row और column को change करना है उसके अंदर प्रविश्चों कुछ add करना है और कुछ उसमें से minus करना है Equimultiplies of corresponding elements Equimultiplies of corresponding elements एक एक चीज समझाऊंगा प्रविश्चों ध्यान से समझना है एक एक चीज बिल्कुल of any other row or column of any other row or column ठीक है प्रविश्चों यह हमारा क्या बन जाएगा प्रविश्चों एक थरड ओपरेशन यह एक ऐसा operation है प्रविश्चों इसके अंदर हमारा first operation और second operation दोनों प्रविश्चों एक साथ use होते हैं और use कैसे होते हैं प्रविश्चों use उनको corresponding elements के उपर ही use करना है कैसे प्रविश्चों तदेखो मैंने कहा है प्रविश्चों यहाँ पर अपने पास क्या है यह रही रोवन ये रही रोटू और यह रही रो ओ ठी कौनसी वह रही रो ठी अब प्रविश्चोßen मुझे यहाँ पर एक उपड्रेशन लगाना है आर वन के अंदर लगाओ पैरे बच्छो मैं रो वन के अंदर एक operation लगाओ उसने का भई एक रो वन है मारे पास इसके अंदर एक operation लगाओ रो प्लस थ्री आर्टू का रो 1 के अंदर operation लगा वह प्यारबचो, र 1 पलस 3 R2 का, यानि कि रो 1 पलस 3 इंटु रो 2 का, ये operation लगाना है, प्यारबचो, अब corresponding elements की भी बात हुई है, इसमें प्यारबचो, चीजों को समझना कि कैसे कैसे चीजे हम करेंगे, हमें यहां पर interchange करना होगा चीजों को कैसे देखो यहां पर हमारी matrix बन जाएगी क्या कहा है उसने हमें प्रवचो यहां पर row 1 को change करना है तो प्रवचो इसका मतलब क्या है row 2 or row 3 में तो कोई change नहीं आएगा बोलो हाँ कोई दिक्कत पर परशा नहीं प्रवचो प्रवचो एक काम करो पहले row 2 और row 3 को ही लिख लो काम खतम करते हैं इनको लिखा हमारे पास प्रवचो रोवन की जगह खाल ली है अब प्रवचो इसमें इसको प्रवचो कैसे हम अपलाई करते है यह operation कैसे अपलाई करोगा देखो चीजों को समझो प्रवचो रोवन को प्रवचो चेंज करना है corresponding elements प्रवचो अगर जो पहला element है प्रवचो पहले element को चेंज करना है प्रवचो रोवन का पहला element क्या है मेरे लाड़ दो 1 रोवन लिखा प्रवचो हमने क्या है 1 प्लस का साइन लगाया ठीक है रोटू आर्थरी यानकी प्रवचो तीन गुणा आर्टू row 2 का पहला element क्या है वही 4 है, क्या है, 4 है और multiply किसे करना है, 3 से किसे वही 3 से, तो 3 गुणा 4 हो जाएगा क्या हो जाएगा वही, 3 into 4 यह मारा क्या जाएगा पहला element अब आती है बात दूसरे element की चीजें समझ में आ रही है row 1 का दूसरा element, देखो element corresponding का मतलब है, पहले element का पहले के साथ, दूसरे का के साथ, तीशरे का तीसरे का साथ, तो यहां पर दूसरा element क्या है, 2, plus हमें करना क्या है, 3गणा हमारा element क्या है row 2 का 5, कोई दिक्कत, कोई प्रिहा नहीं अब यहां पर पर हमारा 3rd element है वो क्या है Gor akan देखो R1 बोला सुने, तो third element लेंगे परवचो, इधर 3 से multiply किसको करेंगे परवचो, और row 2 के, इसी element को परवचो, third element को, multiply कर दो, तो matrix क्या बनेगी परवचो, यहाँ पर एक matrix बनेगे, इसको क्या लिखेंगे परवचो, 4-3-12, 12-1 कितना होगा भी 13, ये 3 change हो जाएंगे, बस इसके उपरी लिख देता हूँ, परवचो, मैं ठीक, red marker से लिख देता हूँ, इनको तुम्हें अलग से नजर आ जाएंगे, 4-3-12, 12-1 कितना होगा, परवचो 13, फर्ष्ट element 13, ये marker भी पता निक कैसा हो गया है, 5-3-15, परवचो 2 कितना होगा, परवचो 17, और परवचो 6- परवचो 18-3 कितना होगा, 21, ये element परवचो हमारे पास आ जाएंगे, 1st row के element, इस तरह से इनको चेंज कर सकते हैं, परवचो, सबसे ज्यादा यूज होगा, परवचो ये वाला, ये वाला method सबसे ज्यादा यूज होगा, operation, जो भी है, तो परवचो, अब दूसरा क्या होग कॉलम 1 को हम किस के according change करेंगे, परवचो, कॉलम 1 को हम change करती है, परवचो, c1 प्लस 2 c3, c1 प्लस 2 c3, ठीका, जैसा परवचो वह बोलेगा त, वैसा ही हमें करना पड़ेगा, अब परवचो को चेंज करना है, किस के साथ पकॉलम 1 का element, परवचो, की पास का sign, 2-column 3 के element, ठी यहां से क्या होगा हमारा Column 1 ही change होगा Column 1 change होगा 2 और 3 तो change नहीं होगा यहनि कि Column 2 और 3 कोम लिख सकते हैं डारेक्टली ऐसे ही 2 3 5 6 और क्या है 8 यह तो पहरेबचो हमने लिख लिए वह वाले Column इनको बाद में भी कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं थी इनमें कोई change नहीं आएगा Column 1 change होगा कैसे change होगा देखो चीज़ों को समझना पहरेबचो Column 1 का पहला element देखो क्या है Column 1 का पहला element है 1 क्या गुरुजी 1 तब अब क्या करना है 2 गुणा C3 Column 3 का पहला element क्या है यह रहा Column 3 पहला element पहला element है 3 2 गुणा 3 कोई दिक्कत कोई प्रेशा नहीं Column 1 का दूसरा element 4 plus 2 गुणा क्यों क्यों करेंगे 6 Column 1 का तीसरा element 7 plus 2 गुणा यह क्यों होगा C3 के साथ multiply यानि 9 के साथ multiply है तो यहाँ पर चीज़े क्या आएंगी हमारी बनbesy हमारी कि दोनी कि चाह ऋरल एक साथ च्क दूनी बारा ओर चार शोलह कि नोधूनी एठारा और साथ कितने को जाएंगे पर चीश को appear 25 तो मैट्रिक्स परकिश Ann क्या आगया चेंज करके परेबचो इसके अंदर परेबचो elementary operation हमने column operation लगाया तो परेबचो का मिला हमें 7,16 और 25 क्या मिला हुई 7,16 और 25 तो परेबचो यह तो थी basic बाते इनके बारे में ठीक है बिल्कुल basic operation elementary operation कैसे लगाई जाते हैं एक एक चीज तुमें समझा दिये परेबचो अब चीजों को परेबचो directly questions के जरीए से समझेंगे questions के ओपर method apply करेंगे और questions को परेबचो करेंगे solo कैसे करेंगे परेबचो चीजों को आगे समझते हैं तो परेबचो यहाँ पर हमने elementary operations के बारे में तो पढ़ लिया ठीक है अब परेबचो इनको apply कैसे करना है एक बार उसके बारे में परेबचो दो तीन चोटी चोटी बाते बता देता हूं यह directly कैसे apply करोगे और परेबचो उसके बाद हमें जो matrix मिलेगी हमें क्या पता है पर तो परेबचो यहाँ पर heading क्या लिखोगे तुम inverse of matrix by elementary operations इनवर्स of matrix by elementary operations ठीक है परेबचो अब इसके अंदर क्या होता है परेबचो हमारे दो तरह के परेबचो हम operations लगाते हैं एक तो row operation लगाते है परेबचो और एक लगाते हैं हम column operation कौनसा भी column operation तो पहले हम कौनसा operation रो ओपरेशन, ठीक है प्रवचो रो ओपरेशन, इसके अंदर क्या बनेगा प्रवचो देखो, चीजों को ध्यान से समझना है, एक की कॉनसेप्ट बताऊंगा प्रवचो उसके अंदर सारी चीज़े तुम्हारी कलियर हो जाएंगी, क्या होगा भई, A is equal to I A, A is equal to I A, ठीक है प्रवचो, हमें यहां पर प्रवचो किस के अंदर हमें operation लगाना है, यहां पर A matrix के अंदर लगाना प्रवचो और इस identity matrix के अंदर लगाना है, इसके अंदर प्रवचो कोई change नहीं आएगा, तो प्रवचो यह चीज नोट कर सकते हो, तुम directly यह चीज नोट कर एक ऐसी square matrix प्रवचो जिसके जो diagonal element होते हैं, वो प्रवचो non 0 होते हैं, यानि कि 1 होते हैं, शिरफ 1, बाकी सारे element प्रवचो क्या होते हैं, 0, प्रवचो identity matrix हमारे किसके equal आएगी प्रवचो यहां से B, A के equal, इसके प्रवचो B, A के equal, और प्रवचो जो यह B आएगा ना हमा हमारे A matrix हो प्रवचो, फरवचो फो identity में change होगी, operations लागो करते जाएंगे फरवचो अपनी thought के according, अपनी observation ौभर का खेल रहेगा, इसके अनधर सारा का सारा जैसे ही इदर हमारी identity matrix आजाएगी ना प्रवचो operations लगाने के बाद इदर एक matrix आएगी प्रवचो यह identity matrix भी प्रवचो चेंज होगी एक B matrix में और प्रवचो जो B matrix यहां पर बनेगी ना वही हमारा क्या होजएगा प्रवचो एक हमारा पास matrix A का inversion इसी को बोलते हैं प्रवच प्रवचो A matrix बराबर है किसके हो जाएगा प्रवचो A into I के यहन कि प्रवचो देखो यहां पर I A था इदर A I हो जाएगा लेकिन प्रवचो operation इन ही matrix में लगेगा A में और इसमें प्रवचो इसमें identity matrix में तो प्रवचो in the end हमारे पास क्या हैगा प्रवचो जो यह A matrix है यह इस side वाली matrix हमारी प्रवचो इस side वाली Matrix हमारी identity matrix बन जाएगी उसी time प्रवचो जो यह B matrix होगी यही प्रवचो हमारे क्या आजाएगा invitation of A my उसे बोलेंगे प्रवचो इन वर्वचो इन वर्छ of a matrix बस प्रवचो यह चीजे याद कर लो और वह 3 concept प्रवचो हमाराekt पेरेबचो, inversion of matrix का खेल खतम, ठीक भी, आप पेरेबचो, चीजों को, सवालों को, सवाल लगाते हैं, पेरेबचो, एक सवाल रो के उपर करवाऊंगा, एक कोलों के उपर, PDF में कही सारे सवाल दे दूँआ, पेरेबचो, बाकी सब practice दूमे करनी है, ठीक पेरेबचो, अब आ using elementary transformation, find the inversion of the matrix, तो पेरेबचो, हमें इसका inversion निकालना है, matrix का, कौन सा method यूज करेंगे, पेरेबचो, कोई भी method यूज कर सकते हैं, चाहे रो का, चाहे कोलम का, तो पेरेबचो, हम सबसे पहले, रो वाला, इस matrix के अंदर, पेरेबचो, हम elementary row operation को, यूज करेंगे, पेरेबचो किसको यूज करेंगे मेरे लाड़ो, elementary row operation को, तो पेरेबचो, elementary row operation में अभी तुम्हें क्या पताया था, अभी पताया पेरेबचो, मैंने तुम लोगो क्या, जब भी पेरेबचो, row operation लागो करेंगे, A is equal to I A, ठीक है पेरेबचो, ये A, पेरेबचो, हमारा identity matrix बन के आएगा और पेरेबचो, ये जो I होगा, ये B matrix बनेगा, और ये ऐसे का, ऐसे रहेगा, ठीक है पेरेबचो, जैसे ये मारे पास यहाँ पर identity matrix आ जाएगी ना, तो पेरेबचो, हम यहाँ पर अपना operation रोक देंगे, और वो matrix जो पेरेबचो, identity matrix जिसमें change हो जाएगी, वो हमारा क्या पेरेबचो, एक inverse matrix of A, inversion of A, ठीक है, अब पेरेबचो, चीजों को द्यान से समझना है, देखो, चीजों को द्यान से समझना है, क्यों, क्योंकि पेरेबचो, एक-एक concept यहाँ पर पेरेबचो, बिल्कुल जबरदस्त होने वाला है, तो पेरेबचो, मैं यहाँ पर सबसे पह क्या होती है, पेरेबचो, 1001, और पेरेबचो, इधर लिख लो, A, डायरेक्ली, बस, इसके साथ में लिख लो, क्या, A, क्यों लिखा पेरेबचो, देखो, मैंने क्या कहा था, पेरेबचो, देखो, identity matrix, जब भी पेरेबचो, A into A inverse होगा, तो हमारे पास क्या आएगा, identity matrix, मै एक दुसरे के ओपर depend करने वाली चीजे होती है, यह, बनी बनाई चीजे होती है, तभी कोई यह सोचे कि मैं बना रहा हूँ अपने पास से, नहीं, पेरेबचो, एक-एक चीज, एक-एक concept अपने आप कलीर होता चला जाता है, जब पेरेबचो, तुम चीजों को थोड़ा स पढ़ते हो, तो पेरेबचो, यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा, मुझे यह वाला जो element है, यह 0 बनाना है, बताओ इस element को मैं 0 कैसे बना सकता हूँ, यह रो 1 है, यह क्या हमारी रो 1, और यह क्या रो 2, तो मुझे रो 1 के अंदर एक पेरेबचो क्या करना है, रो 1 के आज मैं अगर ρο 1 में से, रो 2 को मैनस कर दू, क्या भी?, रो 1 में से रो 2 को मैनस कर दू, नहीं कि 2 में से 1 मैनस किया, तो पेरेबचो, पेरेबचो, यहां पर क्या हो जाएगा, चलो तो प्रवचो यहां पर क्या हो जाएगा 2-1 ठीक रो 1 में खली रो 2 तो हमारी सेम रहेगी प्रवचो 1-1 इसमें कोई चेंज नहीं आएगा कोई डिफरेंश नहीं आएगा टो मैंने क्या किया यहां पर देकों चीजों को ध्यान से समझाना प्रवचो 2-1 यानि कि रो 1-2 , दो माइनस एक और कोस्पोंडिंग एलिमेंट्स प्रवचो इस मैंट्रिक्स में भी लागओ होगा यह matrix तभी तो change होएगी न, अधर वाज तो यह क्या रहेगी, identity matrix रह जाएगी, तो परवचो बी matrix तो यही आएगी, असली तो answer मार यह वाली matrix आएगी, change होगे, तो परवचो इसमें भी लागू करो, row 1 में परवचो क्या लागू करना है, r1-r2, तो परवचो नीचे वाली त 0-1, परवचो 0-1, जैसे उसने कहा है, वैसे हमने किया, तो परवचो अपने पास क्या आगया, इधर लिख लेते हैं, फिर बाकी उदर लिख लेंगा, ठीक है, तो परवचो यहाँ पर क्या बनेगा, 2 में से 1 गया, कितना बनेगा, 1, 1, 1, यह परवचो एक matrix बनगी अपने operation लागू करने के बाद हम पहुंचें यहां तक, अब परवचो एक दूसरा operation लागू करना पड़ेगा, तब जाकर परवचो चीज यह हमारी कुछ बन सकती है, तो दूसरा operation क्या लागू करना पड़ेगा, परवचो, मुझे परवचो, यहाँ पर क्या चाहिए, इस matrix के अं पतलब, रोवन के साथ तो कोई छेट-छाड नहीं होगी, छेट-छाड किसके साथ होगी, रोटू के साथ, रोटू का परवचो मुझे यह वाला element क्या करना है, जीरो बनाना है, परवचो, जीरो बनाने के लिए परवचो, अगर मैं एक काम कर लो, इस रोटू में परवच 1, 0, 0, 1, ठीका, रोवन तो परवचो सेम रहे इसमें भी सो कोई चेंज नहीं आए गा, इसको लिखको, परवच हो अशीका, अब परवचो बात बनेगी रोटू की, इसकी बनेगी भी रोटू की बात, रोटू में क्या क्या चेंज आएका, दियान से समझना है चेंजओ को तो देखो, 1-1, R2-R1, यह R2 परवचो यह R1 है, 1-1, इधर क्या होगा परवचो? यह R2 परवचो यह R1 है, 1-0, क्या जाएगा भई? 1-0, और यह परवचो अपने पास मैट्रिक्स आगी, अब परवचो उधर दूसरी इस मैट्रिक्स में भी सेम प्रोसाइस, परवचो, रो R2-1 क्या अपनी? 1-1, और रोटू क्या है मेरे लड़ो? 0 और 1, तो परवचो मुझे क्या करना है? R2-R1, R2-R1, रोटू का पहला अलिमेंट परवचो और R1 का पहला पहला अलिमेंट, इसमें से इस अलिमेंट को माइनस करो, R2-R1, तो परवचो 0-1, 0-1, ठीक भी? आगी देखो तो फोटा जाएगा तो बाइक में चीज हो इंसे सभी कि यह एक और आणव शिसे Hm नहीं थे हमें, इसके equal लाना था परवचो चीजे हैं हमारी solve हो चुकी है, अब यह वाली matrix बनाओ, 1, minus 1, और यह कितना भई, minus का 1, और यह 1 plus 1 कितना हो जाएका 2, तो परवचो, और multiply by A, तो परवचो यह मेरे पास क्या आगी, एक matrix बनके आगी, यह परवचो, देखो चीजों हमारी क्या हो जाएगी, B matrix, कौनसी बही, B matrix, और परवचो A, ऐसे का, ऐसे साथ में है, मतलब परवचो क्या हो गया, जो यह B matrix हाई है, यही क्या है, परवचो, B is equal to inversion of A, B is equal to inversion of A, और यही matrix, परवचो, option होंगे, 4 question के अंदर, परवचो, option कितने होंगे, 4, क्या कहेगा, पर पर जन बताओ, क्या होगा, inverse matrix कौनसी होगी, 4 option में, परवचो, एक matrix जीवाली भी होगी, और परवचो, 3 और option भी होगे, तो हमें select करनी है, यह, इस तरह से question बनेगा, यह नहीं होगा, कि पूरा स्वाल बोलेगा, कि पूरा करके दिखाओ, तो परवचो, हम यहां से कह सकते हैं, hence, hence भी लिख सकते हैं, इसको कोई दिक्कत नहीं है, hence, A inverse is equal to 1 minus 1, और परवचो, minus 1 कौन, और 2, यह वाली जो matrix है, परवचो, यह उसकी inverse matrix हो जाएगे, क्या हो जाएगी, इन्वर्स matrix, बोलो हाँ, कोई दिक्कत, कोई प्रिशानी, परवचो, सवाल पेपर में आएगा, बन जाएगा, अरे, बोलो, बन जाएगा, अब परवचो, हमने row वाला method apply किया, पहले परवचो, row 1 के अंदर apply किया, हमने परवचो क्या किया, elements को परवचो, देखो, इसके equal लाने की कोशिस की, इस element को 0 बनाने की कोशिस की, परवचो, तो row 1 में से row 2 को minus कर दिया, परवचो यानि कि, परवचो, हमने क्या किया, इसमें से, इसको minus किया, इसमें से, इसको, तो परवचो, हमारे पास क्या आ गया, यह वाली matrix बनके आई, फिर, परवचो, हमने क्या किया, यह वाला element 0 बनाना था, तो परवचो, row 2 में से, परवचो, हमने row 1 को minus किया, तो परवचो, हमा identity matrix लेते हैं साथ के साथ पेरे बचो इस matrix में वो same process apply करते हैं same method apply करते हैं तो पेरे बचो चीजे हमारी solo होने लग जाती है ठीक है पेरे बचो अब next question देखते हैं तो चलिए पेरे बचो हमने एक सवाल पेरे बचो किया elementary row operation के ऊपर ठीक है पेरे बचो अब हमारा इसके अंदर हम कोन सा operation लगाएंगे मेरे लडलो हम लगाएंगे elementary column operation दो ही तरह के ऊपरेशन है एक row और एक column पेरे बचो इनको लगाने के पेरे बचो तीन तरीके मैंने बताई तुम लगों को basic तरीके से पेरे बचो एक एक चीज समझाए अब पेरे बचो हमने row operation कैसे लगाना है उसके उपर सवाल किया पैरेबचो अब कोलम ओपरेशन कैसे लगाना है पैरेबचो क्वेश्चन पेपर में क्या आएगा चीजों को ध्यान से समझो मेरे लाड़लो चीजों को ध्यान से समझो पेपर में question क्या बनेगा पेपर में इस तरह से पेपर तुम्हें एक matrix दियोगी और क्या कहेगा मुझे पेपर इस matrix का inverse बताओ क्या होगा क्या होगा पेपर पेपर इन्वर्स क्या होगा उसके दोवारा हम इसका क्या निकालेंगे inversion किसी भी तरह से निकाल सकते हैं दोनों तरीकों से इसी question के अंदर हम रो वाला भी method लगा सकते हैं और इसी question के तरह हम column भी लगा सकते हैं वो depend करता हम किस तरह से लगाना चाहते हैं मतलब क्या पेपर अंसर तो सेम आएगा चाहे कोई भी method अपना लो बस यह चीज है पेपर रो वाला मैंने करके दिखा दिया पेपर अब कोलम वाला मैं करके दिखाता हूं पेपर तो यहां पर क्या हो जाएगा हमारा A matrix is equal to A i किसके equal, A i i के लिएठ हाम ने identity matrix यह matrix हमारी किसमें change हो जाएगी identity में और पहरेबचो यह A matrix हमारी सेम रहेगी और यह identity matrix पहरेबचो एक B matrix बनके आएगी एक नई matrix बनेगी और यह जो नई matrix बनकर आएगी पहरेबचो यही हमारा क्या हो जाएगा जो B matrix आएगी निकल के यही मारा क्या होजगा परबचो inversion of A यानि कि A inverse परबचो वही मारा क्या होगी एक matrix परबचो तो चीजों को तुम समझ गए हो के परबचो एक बार फिर से बता देता हम परबचो अपनी परबचो अपने चैनल पर वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा परबचो बारा गंटे की math की मेरा अचन कलास होई थी परबचो बारा गंटे की math की परबचो HSC के previous year के paper के पूछे होगे question 32 plus topic के question परबचो topic wise questions परबचो उस video के अंदर करवा रखे हैं वीडियो को जुरूर देखना परबचो exam में परबचो घरियाना, police, SI परबचो किसी भी exam के लिए परबचो most important class परबचो पूरे Google और YouTube पर उससे important class कोई नहीं हो सकती परबचो हर एक paper से question मैंने वहाँ पर डाल ले हुए है जो selected question है परबचो वो सारे के सारे दूसरी बात परबचो उसी class की PDF यहाँ पर परबचो मेरी side में आप देख रहे होगे अगर परबचो PDF purchase करना चाहते हो तो 5500 plus questions के साथ PDF है परबचो सारी information दे रखे है हर एक special video मनागे डाल रखे है वीडियो का भी link description में PDF को कैसे खरीदना है तो परबचो उस PDF आपकी cost परबचो 30 रुपे अगर आप solution के साथ चाहते हो 5500 plus questions परबचो with solution आपको मिल जाएंगे और परबचो अगर आप बिना solution के लेना चाहते हो खाली परबचो आप क्या चाहते हो आप without solution only answer की के साथ अगर लेना चाहते हो तो उसकी cost परबचो 20 रुपे 89, 80, 10, 14, 12 पहले परबचो दूसरे नमबर पर payment होती थी कोई दिक्कत नहीं पहले परबचो उस नमबर पर भी कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन screen short पहले परबचो इस नमबर पर बेजना है आपको और पहले पहले परबचो अब आप इस नमबर पर भी payment कर सकते हो directly इसी नमबर पर payment करो 89, 88, 10, 12, 12 और इसी नमबर पर प्रेवाचो अपना payment का प्रेवचो अपना screenshot बेज़ दो आपको PDA प्रेवचो तुरंत मिल जाएगी अरे मेरे लाडलो इतना जबरदस्त content है आपको math के लिए नहीं तो कोई practice set करीदना है नहीं प्रेवचो कहीं पर भी कुछ नहीं कोई mock test लगाना है कुछ नहीं परफचो सिरफ इन questions की practice कर लेना मेरे परफचो आपका exam में question बनेगा ही बनेगा इनसे बाहर क्या question बनेगा परफचो इससे परफचो तुमें हर एक चीज का पता चलेगा कि अब हम करते हैं क्या इस question के ऊपर बात तो परफचो हमने क्या किया यहाँ पर एक matrix लिख लिख ली यह परफचो अपनी क्या है matrix अब परफचो इसके according चीजों को put करो परफचो ए मैट्रिक्स क्या है परफचो मेरे पास यह वाली matrix identity matrix बन जाएगी न 1001 की फोरम में आ जाएगी तभी परफचो हमारे पास इधर यह भी एक matrix change okay matrix बनेगी और वही हमारा क्या होजएगा परफचो इनवर्जन ओफ ए मैट्रिक्स यानि कि परफचो वही हमारा उस matrix का इनवर्जन निकल के आएगा अब प्रफचो मुझे यहां पर कोलम operation लगाना है elementary column operation प्रफचो तो प्रफचो मुझे यहां पर कोलम operation लगाना है प्रफचो तो प्रफचो मुझे यहां पर कोलम operation लगाना है प्रफचो परवचो देखो C2 के अंदर मुझे operation लगाना है, यानि कि column 2 के अंदर एक operation लगाना पड़ेगा भी, क्या operation लग सकता है? Column 2 के अंदर एक ऐसा operation लगाया जाएगा, जिससे क्या होगा? Column 2 जो है परवचो, इसका जो element 5, यह किस में convert हो जाएगा? परवचो 0 में convert हो जाएगा, तो परवचो ऐसी situation में मैं कौन सा परवचो यहाँ पर operation यूज कर सकता हूँ, तो परवचो जो operation लगेगा, वो क्या होगा? 2C2-5C1, क्या भी 2C2-5C1, क्या भी 2C2-5C1, तो लगाओ भी operation कैसे लगाओगे परवचो, देखो, हमारे पास परवचो यह वाली matrix दी हुए है, ठीक है परवचो, अब हमें परवचो यहाँ पर, column 2 के अंदर परवचो क्या करना है? यहाँ से, परवचो, column 2 के अंदर हमें क्या करना होगा, यहाँ से हमें, column 2, देखो, यह वाला column 2, यह column 1 है, column 2 के अंदर हमें क्या लगाना होगा, यहाँ से, अरे बोलो, क्या लगाओगे, operation, परवचो, column 1 में तो कोई चेंज नहीं आएगा, इसको तो रखो, परवचो, ऐसे का, ऐसे, 2, यह क्या होगा हमें, 2 और इसको देखते हैं, बहुत बढ़ी हा, 2 और 1, अब आता है, परवचो, हमारे पास क्या, second column, परवचो, इसके अंदर, परवचो, हमारे पास changes आएगे, ठीक है, यह equation है, इधर value पूट करो, परवचो, value पूट करके देखते हैं, चीजों को समझना, परवचो, एक एक चीज क Equation क्या, رجो 2, C2, यहिनि की, परवचो, column 2 का पहला element, पूट करो, 상황 2, परवचो, 5, minus, परवचो, 5,phatous, column C1 का first element क्या, मेरे पास,RS 7, का परवचो, 2, यहनि कuting 10 minus 10 कीटना हो, परवचो, कितना हो हैगा, 0, कितना जाएगा भी, 0, एक condition मेरे satisfy होगी, परवचो, ठीक है, यहां पूरा का पूरा question, जो तुम्हारी observation power कहेगी, तो परवचो question होगा, otherwise question को छोड़ के आना पड़ेगा, और मैं नहीं चाहता, परवचो तुम्हारा, क्या पता यही वाला हूँ, तो परवचो two into, second, c2 का second element क्या परवचो 3, minus 5 बुना परवचो, यहां पर इसका क्या है, identity matrix क्या आगी, एक form बनगी, परवचो 0 और 1, देखो 0 और 1, अब परवचो यहां पर थोड़ा सा चेंज हो रहा गया, एक परवचो एक operation इसके अंदर भी लगाना पड़ेगा, साथ के साथ, तो परवचो फर्ष्ट कोलम तो सीम रहेगा, 1, 0, परवचो, अब second column के अंदर ल कोई दिकत, कोई प्रेचा ने, परवचो, कर लोगे, चीजों को समझना, परवचो, ज्यान देना थोड़ा सा, चीजे समझ में आएंगी, ठीक है, बाद में जब प्रैक्टिस करोगे न, परवचो, प्रैक्टिस करोगे जब, तो चीजे और भी असान लगेंगी, तुमें प्रैक्टिस करोगे, परवचो, यह मत्सों कि पता नहीं क्या पड़ाया जा रहा है, बिल्कुल असान चीज है, परवचो, अब देखो वी, 2 इंटो, 2 इंटो, 2 इंटो, 1 इंटो, 1, 5 इंटो, 0, तो यह 0 होगे, परवचो, खतम, यह कितना बचा, 2 इंटो, 1, 2, कितना बच परवचो, एक ऐसा ओपरेशन लगाओ, परवचो, एक ऐसा ओपरेशन, परवचो, यह तो यहां पर 0, यह तो यहां पर 1 आजाए, बताओ भी, कौन सा ओपरेशन लगता, परवचो, तो परवचो, यहां से एक ओपरेशन लगेगा, क्या बनेगा, परवचो, इस बार परव में चेंज करेंगे तो एक बार C1-C2 करके देखो C1-C2 करके देखो कैसे करोगे? देखो चीजों को समझना है C1-C2 मैं आपर यहाँ जीरो बनाऊँगा यहाँ पर एक बनाऊँगा, एक काम करोगा समझना, सेकेंड कोलम तो सेम रहेगा, कोई चेंज नहीं आएगा अब पर गाएंगा, सेज़ चेंज आएगा तो C1-C2 C1 का फर्स्ट आइलमेंट करना में परवश दो वाइनिस का करना पटेगा, परवश जीरो तो कितना बनेंगा परवश दो कोई दिक्कत कोई परेशानी कर लोगे अब परविचो समझना, C1 का परविचो second element क्या है 1 और minus क्या करना भई, C2, minus कर दो 1 1 minus 1 क्या जाएगा परविचो 0, यहाँ पर क्या आ गया भई, मेरे पास 0 अरे क्या आ गया 0, देखो परविचो identity matrix से मिलता जुलता बन गया अरे मिलता जुलता है 1001, 2001 यहाँ पर एक element ऐसा राय गया, अगर वो और 1 बन गया तो सोच लेना परविचो यही matrix हमारी क्या हो जाएगी identity matrix बन जाएगी और जैसे यह identity बनेगी तो तुम्हारा क्या जाएगा तुम्हारा काम बन जाएगा अब परविचो चीजों को समझना हमारे यहां पर इन्वर्जन निकालना परविचो ए-matrix का तो वह हमारा निकलने ही वाला है बस थोड़ा साओर दारिया बना के रखो चीजों को समझो परविचो C1 तो परविचो C2 में तो चेंज आना नहीं है कोई इसको तो रखो परविचो ऐसे का ऐसे minus 5,2 ठीक इसमें चेंज आएगा परविचो column 1 में column 1 का first element का परविचो 1 और माइनस हवर करेंगे,FX करो माइनस करो माइनस के 5 ठीक है, besser High कितना बी mid 2 कोई दिकत, कोई प्रिचान नहीं यहां तक की truth समाझ में की क्वेश्चन आएगा कर लोगे, ऑपने यहाँ पर अब हम बेलकूल नजधीक पहुंच शूके हैं अपने answer के बस थोड़ा सा और इंतजार प्यारे बचो थोड़ा सा और इंतजार करो सारी चीज़े आपके सामने आएंगी प्यारे बचो एक एक चीज़ आएगी प्यारे बचो चिंता मत करो मेरे डाड़ लो PDF के अंदर इतने question दूँगा कि तुम प्यारे बचो शोल करना अगर तुमने वो सभी question शोल कर देना तो प्यारे बचो सोच लेना तुम्हारा प्यारे बचो selection रोकने वाला इस दर्थी पे कोई नहीं है कोई नहीं है प्यारे बचो इस दर्थी पे सबकी छूटी है टो पिरबचो इतनी आसाथ नहीं होती है चीजे बनाने के लिए टाइम लगता है अब आते हैं यहाँ पर ठीक है यहाँ पर आम भाआ अब आएगार एंग्लिंग के खतम होगental अधंके हैं थोड़ी देर वो छनता है यहाँ पर मुझे एक और एक और क्या करना पड़ेगा पर फिर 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 करो पहरेवचो method कौन सा पहरेवचो operation यूज करो 1 by 2 c1 का इसका भई 1 by 2 c1 का तो पहरेवचो कर देते हैं column 2 तो unchanged रहेगा भई column 2 को रखो पहरेवचो ऐसे का ऐसे 0 और 1 अब पहरेवचो column 1 में 2 into 1 by 2 देखो column 2 का पहरेवचो पहरेवचो 2 to पहरेवचो एक बटे 2 से गुणा करता हूँ कितना अबभई एक होगया कोई दिकत कोई प्रेशा निपरचो second element क्या भई? 0, 0 गुणा एक बटे 2, एक बटे 2 से गुणा करोगे, पहरे बचो, कितना आएगा? 0, कितना आएगा भी 0, क्या बन गया मेरे पास? पहरे बचो, एक identity matrix, अरे 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, identity matrix बन गई, पहरे बचो, inversion निकल गया, सांबा, सांबा, बहुत बढ़िया काम किय मज़ा आगया देखके, चलो, आगे बढ़ते हैं, पहरे बचो, a into, काम अभी खतम नहीं हुआ है, काम अभी बाकी है, पहरे बचो, पहरे बचो, यहाँ पर पिक्चर पूरी करते हैं, तो पहरे बचो, अब इसमें भी तो operation लगेगा, फर्स्ट कोलम में उपरेशन लगेग तो पहरे बचो, देखो, 6 गुणा 1 बटे 2, कितना बना, 3, बन जाएगा पहरे बचो, 3, डिरेक्टली चीजे आएगी, अब पहरे बचो, यहाँ पर क्या होगा, माइनस का 2 गुणा 1 बटे 2, कितना आगा, माइनस का 1, कितना बन गगा, माइनस का 1, तो पहरे बचो, यह मेर इधर था ये हमें identity matrix, आगी पहरे बच्छो बराबर किस के होना चीए पहरे बच्छो, A matrix गुंणा पहरे बच्छो, B matrix This is my A matrix, ऐसे की ऐसी है ये कहा पहरे बच्छो, B matrix, ये पहरे बच्छो, हमारी क्या आगी? गुणा कर ले ना, पहरे बचो, क्या आजाएगा तुम्हारे पास, क्या आएगा मेरे लाड़ो, यहाँ पर हमारे पास आएगा एक identity matrix, क्या जाएगी वही एक identity matrix, बहुती जबरदस्त सवाल था, पहरे बचो, एक एक concept पहरे बचो, तुमको समझा दिया है, और पहरे बचो, ह इतने पापी लोगों को कौन याद करता है, लेकिन कभी कभार भी कोई तो करी लेता होगा, तो पहरे बचो, जो important बात है, वो समझो यहाँ पर, क्या कहा है मैंने, पहरे बचो, यहाँ पर हमने operation लगाया, कौन सा column operation, इसे पहले वाले सवाल में row operation, 3 into 3 का सवाल नहीं आएग तो पहरे बचो, PDF परचेज करके देख लेना, PDF में सवाल मिल जाएगा, पहरे बचो, तुम लोगों को, अब पहरे बचो, एक question और हलाजवाब question उसको भी करते है, तो पहरे बचो, question को ध्यान से देखो, तुमारी screen के ओपर question दिया हुआ है, पहरे बचो, हमारा last question है, पहरे दो matrix हैं, पहरे बचो, एक दूसरे की inverse, केवल एक ही condition पर हो सकती, पहरे बचो, कब, चार option है, पहचानो, पेपर में सीधा सवाल टपकेगा, पहरे बचो, देख लेना, तो पहरे बचो, यहाँ पर चार option है, A, B, B, A, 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 B A, B, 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 A आना क्या चाहिए हमारे पास identity matrix starting में पैरे बचो ये वाली मैंने तुम्हें एक क्या बताई थी पैरे बचो condition होती है पैरे बचो ये हमारी matrix की और ये condition मैंने starting में ही बता दी थी तुम लोगों को बीच में ही बताई थी सवालों के जब हम पैरे बचो elementary operations का basic कर रहे थे वहां पर मैं बता चुका हूँ ये वाली चीज तुम्हें पैरे बचो बिलकुल सेम चीज पैरे बचो तुम्हारे सामने आई थी वहां पर भी मैंने बताई थी D option पैरे बचो तुम्हारे क्या रहेगा इस स्वाल का right answer कौन सा उप्षन पैरे बचो तो परिएबचो होम्वरक का question 2142 इस matrix का हम ही क्या बताना है inverse inverse बताओ परिएबचो एक matrix दिये है परिएबचो मुझे A matrix तो परिएबचो find out A inverse किसके equal होगा यह तुम्हारा होम्वरक का question है परिएबचो अब पैरे बचो हर संडे को मैं live आओंगा पैरे बचो स्याम को 7 या 8 बजे जो भी time होगा पैरे बचो schedule डाल दिया करूँगा उसमें पैरे बचो मैं सिरफ और सिरफ जो recently, last week में पैरे बचो जो comment आए है मेरे पास बचो के उन comments के जवाब भी दूँगा पैरे बचो मैं तुम्हें live आकर, और पैरे बचो जो साथ के साथ तुम लोग comment करोगे, live आओगे वहाँ पैरे बचो तुम्हारे सवालों के जवाब दूँगा ठीक कैरे बचो तो वहाँ पैरे बचो मैं बताओँगा कि किस किस किस-किस नदारद, किस-किस उस जाबाज बच्चे ने मुझे answer दिया है, इस सवाल का किस-किस बच्चे ने, हर बच्चे का नाम बताऊँगा वहाँ से पता चलेगा तुम लोगों को, operation कोई भी लगाना चाहे column वाला लगा लेना, चाहे रोवाला, मर्जी तुम्हारी रहेगी मुझे homework के question का सिरफ answer चाहिए answer चाहिए, answer चाहिए answer बता देना, मान जाऊँगा तुम्हें, आज की class है, तुमने कुछ सीखा है तो matrix का topic, आज हमारा complete हो चुका है matrix के अंदर एक single type का question भी तुमारा नहीं बसता practice बसती है प्रेक्टिस सवालों की practice भी करवाँगा, चिंदा मत करो concept clear होगे, प्रेक्टिस उसके जितने भी type करवाए हर type के सवाल करवाए है साथ के साथ सवाल करवाए है ऐसा नहीं सवाल नहीं करवाए लेकिन प्रेक्टिस एक अलग से practice class डाल देंगे उसमें क्या दिक्कत है भी, कलास डाल देंगे कोई दिक्कत नहीं प्रेक्टिस तो प्रेक्टिस फिर से बता देता हूँ अगर H.S.C. previous year papers की 2015 से 2021 तक पूछे होए questions की PDF purchase करना चाहते हो प्रेक्टिस तो मेरी side में देख सकते हो 89, 88, 10, 14, 12 इस नंबर पर payment करो 30 रुपे में PDF मिलेगी PDF1 जिसमें solution होंगे सभी questions के साड़े 500 प्लस questions हर्याना पुलिस, SI, ग्राम सचीव, कलर कोई भी paper देले ना हर paper के पूछे होए question तुमें मिल जाएंगे previous year के 2015 से 2021 सारा content एक ही PDF सब कुछ पार कोई mock test नहीं चाहिए कोई practice set नहीं चाहिए सिर्फ इन ही को लगा ले ना यही तुमारे लिए बहुत होगा topic wise question arrange कर रखे है और साथ में solution 20 रुपे में बिना solution वाली PDF है PDF एक ही परजेच करना है पर दोनो PDF मत परजेच करना एक ही करना question दोनों में same है questions में कोई difference नहीं है सिर्फ difference है solution का और बिना solution के बस और कोई नहीं परजेच हो साथ ही अपना math का जो course है वो लोंच होने वाला है आज या कल में लोंच हो जाएगा उसमें परजेच हो आपको arithmetic plus advance की एक साथ सो से उपर वीडियो मिल जाएंगी और उसमें कुछ और वीडियो भी मैं add करता रहूँगा किस platform पर है परजेच हो special live session लेकर रहूँगा सारी information उसी time पर दोँगा किस topic का कितना content एक एक चीज selected है तो परजेच हो एक या दो दिन और wait करो आपका परजेच हो इंतजार का जो लमा है वो खतम होने वाला है ठीक है तो परजेच हो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like और share कर देना परजेच हो मिलते हैं परजेच हो जल्दी next class नई topic के साथ परजेच हो तब तक के लिए जय ही जय बारत जैकी साम